Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. कैसे हैं आप सभी लोग? I hope अच्छे होंगे। और आपको ये पता है मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ पेपर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखो बात करेंगे BTC, जिसे हम BTC कहते हैं, ठीक है, BTC आप जानते हैं, जैसे हम D.L.Ed के नाम से भी जाना जाता है, D.L.Ed, ठीक है। तो जो छात्र D.L.Ed कर रहे हैं, जिनका फ़र्स्ट सेमेस्टर है, उसके लिए जो पेपर का नाम हो जाएगा वो होता है सामाजिक अध्ययन शिक्षण, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसमें तीन टाइप का जो पेपर आपका बनता है, उसमें लॉन्ग क्वेश्चन, सॉरी उसमें आपके short question, very short question और ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन बनते हैं। तो तीन टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वहां में। और आपका देख रहे हैं BTC का और जो पेपर का हो जाएगा, ये फिफ्थ पेपर है बेटा, फिफ्थ पेपर की बात करेंगे, फिफ्थ पेपर में ये पूछे जाते हैं, फिफ्थ पेपर है आपका, ठीक है, सामाजिक अध्ययन शिक्षण के बारे में। यहाँ मैं आपको बताने वाला हूँ एमसी क्वेश्चन को याद करेंगे मैं इस वीडियो में। मोस्ट मोस्ट इंपोर्टेंट है, जो मोस्ट इंपोर्टेंट से कहते हैं, मोस्ट इंपोर्टेंट कौन कौन से क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम के लिए, जो आप एग्जाम देने वाले हो 2022 में। 2022 के कौन कौन इंपोर्टेंट है MCQ, याद रखिए 2022-23 के एग्जाम की बात करने वाला हूँ, 2022 और 2023 के एग्जाम की बात करने वाला हूँ, ठीक है। इसमें क्या क्या आपको इंपोर्टेंट है, देखो पहला क्वेश्चन मैं आपको करा रहा हूं, लेकिन चाहूं मैं आपको क्लियर करा हूं एक एक क्वेश्चन को, बाकी मैं इसमें इंपॉर्टेंट भी बहुत सारे हैं जो एग्जाम में आए हुए हैं, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो जो इंपॉर्टेंट है वो वैसे बता दूंगा, लेकिन फिर भी आप एक तरफ से देखते जरूर चलेंगे वीडियो को, थोड़ा देखो दो चार क्वेश्चन एक्स्ट्रा पढ़ लेंगे तो हमारे नॉलेज के लिए काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि नॉलेज बहुत जरूरी होनी चाहिए। तो मैं आपको देखो बहुविकल्पीय क्वेश्चन अभी करा रहा हूँ, उसके बारे में वेरी शॉर्ट क्वेश्चन करा दूंगा और उसके बाद में शॉर्ट वाले क्वेश्चन करा दूंगा, पूरा पेपर खत्म करा दूंगा फटाफट। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना, Paper Hacker करो अभी सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। और बाकी हम इसको नोट्स, आप जो भी छात्र नोट्स लेना चाहते हैं, यदि हम इसका नोट्स लेना चाहते हैं आप, तो नोट्स का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, notes all notes download link, उस पर टच करना, आपको नोट्स मिल जाएगा सारे, आप जो चाहे वो डाउनलोड कर सकते हैं। देखो यहाँ मैंने आपको क्या बोल रखा है, पहला क्वेश्चन है वर्षा ऋतु है, वर्षा ऋतु कौन से दिनों में होती है, हमसे पूछा गया है। तो देख सकते हो ऑप्शन का आंसर एक साइड में दे रखा है, इस तरीके से आंसर आपको दिया होगा। तो यहाँ देखा वर्षा ऋतु कब होती है, तो जून पंद्रह जून से पंद्रह सितंबर तक वर्षा ऋतु होती है, ठीक है। वर्षा ऋतु किसके अंतर्गत आती है, तो पंद्रह जून से, याद रखिए जो वर्षा ऋतु है वो पंद्रह जून से पंद्रह सितंबर तक होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, यहाँ बोला है सबसे प्राचीन पुराण कौन सा हो, सबसे प्राचीन, सबसे प्राचीन की बात करें पुराण कौन सा है, तो आप कहेंगे मत्स्य पुराण होता है। ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है ए परम सत्य आंसर होगा। आप आंसर लगाते रहिए आप अपने हिसाब से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, सांख्य दर्शन के प्रवर्तक कौन थे, आपसे पूछा गया है। देखो क्वेश्चन, इसका आंसर जिसने भी दिया है कपिल, बिल्कुल राइट होगा। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, ध्यान से देखेंगे और चैनल को अभी सब्सक्राइब करेंगे सभी लोग, चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेंगे। महाभारत को अन्य किन नामों से जानते थे, महाभारत को और किन नामों से जाना जाता था, तो आपको सभी को पता होगा, वो ऑप्शन नंबर ए और बी राइट होगा, ठीक है। जय संहिता और सत सहा स्त्री संहिता के नाम से जाना जाता था महाभारत को, ठीक है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये देखो क्वेश्चन BTC एग्जाम 2016 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। प्रीवियस ईयर में जितने क्वेश्चन पूछे गए थे वो यहाँ दे रखे हैं। देखो यहाँ बोला गया सत्यमेव जयते, मैं आपसे गारंटी दे सकता हूं कि यहां से बाहर कुछ नहीं जाएगा, मैं आपको जो बता रहा हूं। सत्यमेव जयते किस उपनिषद से लिया गया है? आपको ये सभी को पता होगा, जो मुंडक उपनिषद था उससे लिया गया है। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है अस्तो मा सद्भयम लिया गया है, कहां से लिया गया है? तो आपको सबको पता होगा ये ऋग्वेद से लिया गया है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मूल अधिकारों की संख्या कितनी है? जो हमारे मूल अधिकार है वो कितने हैं? पहले बेटा कितने थे? सात मौलिक अधिकार थे जो मूल अधिकार थे, अब कितने रह गए? छह। सातवां कौन सा था? संपत्ति का अधिकार, उसे खत्म कर दिया गया है। अब कौन सा, कितने मौलिक अधिकार रह गए हमारे? छह मौलिक अधिकार है, ठीक है। संपत्ति के अधिकार को खत्म कर दिया गया, जो हमारा कैसा है, एक हमारा ऋतिक अधिकार हो गया वो, मतलब संपत्ति आपको मिलेगी मिलेगी, इसमें कोई अधिकार लेने की जरूरत नहीं है। आपके पिताजी की संपत्ति वो आपको नाम हो जाएगी, ठीक है, ऐसा होता है ये हमारा बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, मूल कर्तव्यों की संख्या कितनी है? तो मूल कर्तव्य कितने हमारे? पहले दस थे और छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा कितने हो गए थे? ग्यारह, कितने हो गए थे? ग्यारह हो गए थे। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर ए को लॉक किया है बिल्कुल राइट है। तो ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो आप बिल्कुल आसानी से लगा सकते हैं। आप Paper Hacker पर आप जुड़े रहिए, मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। दूसरा नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया, सबसे प्राचीन फसल मानी जाती है, कौन सी मानी जाती है? सबसे जो प्राचीन मानी जाती है वो जौ और गेहूं मानी जाती है। बेटा जौ और गेहूं सबसे प्राचीन है, ऑप्शन नंबर सी को लॉक करेंगे दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है मोहनजोदड़ो का संबंध किस नदी से था? जो मोहनजोदड़ो थे उसका संबंध किस नदी से था? तो आपको सभी को पता है वो था सिंधु नदी से। सिंधु नदी पाकिस्तान से होकर जाती है पाकिस्तान में, और सिंधु और मोहनजोदड़ो भी पाकिस्तान में उपस्थित है, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा गया है ग्रीष्म जो ऋतु है वो संबंधित होती है, तो ग्रीष्म जो ऋतु होती है वो किस दिनों से संबंधित होती है? तो सबको पता है पंद्रह मार्च से पंद्रह जून तक जो ग्रीष्म ऋतु की बात करते हैं, पंद्रह मार्च से पंद्रह जून तक। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया मोहनजोदड़ो को उत्खनन करता कौन है? मतलब उत्खनन करता है जो उसका उत्खनन किया था मोहनजोदड़ो का, वो किसने किया था? तो सभी को पता होगा, आपको बताना है। बनर्जी थे, वो से कह सकते हैं Rakhal Das Banerjee. Option number B को लॉक करेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देखो बोला गया, आप सभी लोग Paper Hacker यूट्यूब को सब्सक्राइब कर लेंगे अभी, ठीक है, जस्ट मोमेंट देंगे बस। तो उसके बाद में हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाता है, देखेंगे एक बार। <clears throat> आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है चौदहवां क्वेश्चन देखिए, सॉरी यहाँ देखो, यहाँ बोला गया हड़प्पा सभ्यता का संबंध था, हड़प्पा सभ्यता का संबंध किससे था? तो आप हो गए रवि नदी से था, रावी नदी से बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिंधु घाटी सभ्यता, जिसे हड़प्पा सभ्यता के का उत्खनन भी बोला जाता, खनन खननकर्ता बोला जाता है। तो ये उत्खननकर्ता की बात की जा रही है, हड़प्पा सभ्यता के उत्खननकर्ता कौन थे? तो वो थे दयाराम साहनी। दयाराम साहनी थे। ऑप्शन नंबर बी को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो भारत की सबसे लंबी नदी जो है वो बोला जाता है गंगा नदी को। भारत की सबसे लंबी नदी गंगा नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है किन रेखाओं के उत्तर में पूर्वी ध्रुव और दक्षिणी में दक्षिणी ध्रुव है, मतलब दक्षिण में दक्षिण, उत्तर में उत्तरी ध्रुव है और दक्षिण में ध्रुव, दक्षिण ध्रुव है, वो कौन सी रेखा है? तो आपको सभी को पता है वो होती है भूमध्य रेखा। भूमध्य रेखा में क्या होता है? <clears throat> उत्तर में उत्तरी ध्रुव होता है और दक्षिण में दक्षिणी ध्रुव होता है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर ए को लॉक किया है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कह रहा है किन रेखाओं के उत्तर में उत्तरी गोलार्ध और दक्षिण में दक्षिणी गोलार्ध है? तो देखो कौन सी रेखा है जो कि उत्तर में उत्तरी गोलार्ध है और दक्षिण में दक्षिण गोलार्ध गोलार्ध है, वो भी भूमध्य रेखा ही बोली जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है प्रमुख शक्ति के साधन है। तो प्रमुख शक्ति के साधन कौन कौन से हैं? तो आपको सभी को पता होगा, डी is right होगा। देखो लोहा इस्पात भी होगा, कोयला विद्युत खनिज तेल भी होगा, वायु और जल, ये क्या होंगे? ये शक्ति के, प्रमुख शक्ति के साधन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्राकृतिक आपदाएं कौन कौन सी? प्राकृतिक आपदाएं जो होती हैं, जो भगवान के द्वारा कुछ अचानक कुछ दुर्घटनाएं घट जाती हैं वो आपदाएं कहलाती हैं, जैसे कि भूकंप हो गया, बाढ़ आ गई, ठीक है, और सूखा पड़ गया, ये प्राकृतिक चीजें होती हैं। तो ये सभी पर लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने पूछा गया है बीसवां क्वेश्चन, यहाँ है पछुआ हवाओं की विशेषता क्या होती है? जो पछुआ हवाएं होती हैं उसकी विशेषता के बारे में की गई है, तो आप याद रखिए डी is right होगा। ये हवाएं उच्च दाब पेटी से भिन्न दाब पेटी की ओर बहती हैं और उनका क्षेत्रफल दोनों गोलार्ध में 30 डिग्री सेल्सियस से 50 डिग्री अक्षांश होता है, अक्षांश से बोलते हैं, और ये हवाएं आवाज करके चलती हैं। तो ये ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है डी परम सत्ता आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए 21वां क्वेश्चन, मैं इसमें 50 क्वेश्चन को कवर करूंगा फर्स्ट पार्ट में। ये पार्ट फर्स्ट होगा वीडियो का जिसमें 50 क्वेश्चन को देखेंगे, 50-50 क्वेश्चन को हर वीडियो में देखेंगे हम लोग और अच्छी तरीके से समझेंगे। आप चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दिए। अब यहाँ देखो <coughs> और हमारे नोट्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। यहां बोला गया है जब पृथ्वी पश्चिम से पूरब की ओर अपने अक्ष पर घूमती है तो तब जो भाग सूर्य के पीछे आता है वह कहलाता है। जब यार याद करो, पूरब से किधर आई, पश्चिम से पूरब की ओर जब जाएगी तो जो सूर्य का पीछा भाग होता है, पिछला भाग, वो कहाँ, वो वहां होता है, कहाँ होता है? तो आप सभी कहेंगे वो रात में, ठीक है, वहां रात होती है जहां पृथ्वी का मतलब सूर्य का पीछा भाग क्या है, पीछे ऐसे करके सूरज सामने है मेरे ऐसे करके, तो पीछे हम जाएंगे तो अंधेरा हो जाएगा, तो रात में हो जाता है अंधेरा, ठीक है, तो इस तरीके से। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है कांस्य युगीन जो सैन कह सकते हैं सैंधव सभ्यता है अपनी विकसित रूप को कब प्रकट होती है? तो आपको सभी पता है पच्चीस सौ ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है शीत ऋतु से संबंधित है, तो शीत ऋतु किससे संबंधित है? तो आपको सभी को पता है वो पंद्रह दिसंबर से पंद्रह मार्च तक शीत ऋतु चलती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है मौर्य काल के जो संस्थापक थे वो कौन थे? तो मौर्य काल के संस्थापक की बात की गई है तो वो थे चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है, मौर्य वंश के थे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किसके शासनकाल में हुई थी? तो नालंदा विश्वविद्यालय की जो स्थापना हुई थी वो किसके शासनकाल में हुई थी, ये हमसे पूछा गया है। देखिए यदि बात की जाए नालंदा विश्वविद्यालय की तो वो हुई थी कुमार गुप्त प्रथम के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है कि उपनिषद जो उपनिषदों की संख्या कितनी है। देखो उपनिषदों की संख्या कितनी है, आप उपनिषदों की संख्या की बात करें ये 108 है, 108 उपनिषदक है, ठीक है, इस तरीके से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत, देखो महाभारत की के रचयिता कौन है? तो महाभारत की किसने रचयिता किया, मतलब किसने रचा था महा महाभारत को? तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी, वेद व्यास के द्वारा महाभारत की रचयिता की गई। रचना जो है महाभारत वो किसकी? वेद व्यास की है, इस तरीके से याद रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है नारा रामायण के रचयिता कौन है, मतलब रामायण किसने लिखी है? तो आप कहेंगे वाल्मीकि द्वारा लिखी गई थी, ठीक है, तो वाल्मीकि ने रामायण लिखी थी, ये आपको पता होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है संगीत का अर्थ संबंध होता है, मतलब संगीत का संबंध किससे होता है? संगीत का संबंध तो आप सभी कहेंगे समावेद से संगीत का संबंध होता है। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। यहां बोला गया है दस तीसवां क्वेश्चन, देखो बोला गया है व्यापारिक हवाएं मिलती हैं, जो व्यापारिक हवाएं होती हैं वो मिलती कहाँ है? तो ऑप्शन नंबर जिसने ए दिया है वो पांच अंश से तीस अंश उत्तर दक्षिण ध्रुव में मिलती है। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, देखो जैन धर्मों के जो कह सकते हैं अंतिम तीर्थक थे, जैन धर्म के अंतिम तीर्थक कौन थे, लास्ट वाले, तो आपको बताया वो चौबीसवें, देखो जैन धर्म के अंतिम तीर्थक चौबीसवें नंबर के थे, वो थे महावीर प्रसाद, आप याद रखेंगे महावीर स्वामी, ठीक है। और जो पार्श्वनाथ थे वो तेईसवें नंबर के थे, ठीक है। और बात करें ऋषभदेव की बात करें ये पहले नंबर के थे, तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट हमारे सामने है जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थक के बारे में बोला गया है। जैन धर्म के चौबीसवें तीर्थक देखो यहाँ आ गया, तो यहां भी आप यही बताएंगे कि महावीर स्वामी, मैंने अभी बताया लास्ट में थे चौबीसवें महावीर स्वामी थे, और पार्श्वनाथ जो थे वो थे बेटा, वो कितने नंबर के थे? वो थे हमारे तेईसवें नंबर के। और कह सकते हैं ऋषभदेव थे वो थे फर्स्ट नंबर के। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया है, देखो मैकमोहन रेखा का संबंध किससे होता है? मैकमोहन रेखा का भारत और चीन से संबंधित है, ये आपको सभी को पता होगा। और रेड क्लिफ रेखा भारत और पाकिस्तान के बीच में होती है, आपको ये पता होगा। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है सबसे छोटा ग्रह कौन सा है? सबसे छोटा ग्रह कौन सा है बताओ। ये फिफ्थ पेपर आप देख रहे हैं, ठीक है, आप देख रहे हैं BTC का, जिसे हम BTC भी बोलते हैं या फिर हम D.L.Ed बोला जाता है इसको, तो आप समझ सकते हैं। यहाँ देखो सबसे छोटा ग्रह की बात की जाए तो बुध ग्रह सबसे छोटा है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, यहाँ बात करने वाले हैं ठाणे चक्रवात क्या होते हैं। ठाणे चक्रवात, ठाणे चक्रवात के बारे में बोला है तो ठाणे चक्रवात भारत का है, ठीक है, चक्रवात है तो भारत का चक्रवात ठाणा चक्रवात है, ठीक है, इस तरीके से याद रखेंगे। Next question option number A is right है। नेक्स्ट बोला गया है हरिकेन चक्रवात संबंधित किससे है? हरिकेन जो चक्रवात होता है वो किससे संबंधित है?
तो वो है, आप ध्यान याद रखना, मैक्सिको की खाड़ी से संबंधित होता है, मैक्सिको की खाड़ी से। ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे, जिसने भी ए को लॉक किया है बिल्कुल राइट आंसर है यहाँ। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है टाइफून चक्रवात कहाँ का है? जो टाइफून चक्रवात है वो कहाँ का है? बिल्कुल ऑप्शन नंबर जिसने भी दिया है सभी, टाइफून चीन का भी चक्रवात है, जापान का भी है और फिली फिलिस्तीन का भी ये क्या है, टाइफून चक्रवात है। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करने वाले हैं, देखो विली विली चक्रवात कहाँ का है? विली विली चक्रवात कहाँ का है? तो आप याद करेंगे ऑस्ट्रेलिया में पाया जाता है, मतलब आता है जब चक्रवात आता है तो विली विली ये ऑस्ट्रेलिया में देखने को मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब केंद्र बोला गया है जब केंद्र में दाब अधिक होता है तब केंद्र में केंद्र से हवाएं बाहर की ओर चलती हैं, इसे क्या कहते हैं? मतलब केंद्र में दबाव अधिक होगा तो केंद्र की जो हवाएं होती हैं वो बाहर की ओर चलती हैं, उसे क्या कहा जाता है, उसे क्या बोलते हैं? उसको प्रतिचक्रवात बोलते हैं, प्रतिचक्रवात, ठीक है, उसे प्रतिचक्रवात बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया चक्रवात की विशेषताएं क्या हैं? तो चक्रवात की जो विशेषताएं होती हैं वो ए और बी दोनों राइट होगा, मतलब कि यहां निम्न दाब का केंद्र होता है और इनमें केंद्र से बाहर की ओर क्या होता है, दाब बढ़ जाता है। तो जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है सी परम सत्य आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है चालक से जो चालुक्य वंश है, चालुक्य वंश को कल्याणी भी बोला जाता है, उसके संस्थापक कौन थे? चालुक्य वंश के संस्थापक की बात की गई है तो आपको बताना है। हम्म चालुक्य वंश से बोलते हैं, तैल्प द्वितीय थे। जिसने ऑप्शन नंबर बी को लॉक किया बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ बोला गया है वर्धन वंश के संस्थापक की बात की गई है, वो कौन थे? तो हर्षवर्धन थे, वर्धन थे, वर्धन वंश के हर्षवर्धन थे, इस बात को याद रखेंगे। यहाँ बोला गया है सांची के स्तूप का निर्माण कराया था, तो सांची के स्तूप का निर्माण किसने कराया था, एक बार बताएंगे। सांची के स्तूप का निर्माण किसने कराया था, एक बार सब लोग इसका आंसर देंगे। अशोक ने कराया था, बिल्कुल ठीक है। अशोक या बिंदुसार के पुत्र थे, ठीक है, हाँ अशोक सम्राट। चलो यहां बोला गया हैंगसोंग किसके शासनकाल में भारत आया था? मोस्ट इंपोर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछता है। हैंग्स कह सकते हैं हैंगसोंग किसके शासनकाल में भारत आया था? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में। देखो यहां आपसे कैसे याद करोगे इसको, आप ये देख रहे हैं ना, हा, देखो ये देख रहे हैं हा है हर्षवर्धन, तो हर्षवर्धन को याद रखना, हा इधर भी होगा हर्षवर्धन, तो इस तरीके से आपको याद आ जाएगा। बहुत तरीके जो हैंगसोंग था वो हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आया था, आप कभी नहीं भूलोगे आप, ठीक है। यहां बोला गया है इंडिका का लेखक कौन है? इंडिका का लेखक कौन है बेटा? इंडिका के लेखक मेगस्थनीज है, ऑप्शन नंबर ए को लॉक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां बोला गया मेगस्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया था, बताइए। मेगस्थनीज किसके शासनकाल में भारत आया था? चंद्रगुप्त मौर्य के। जिसने भी ऑप्शन नंबर ए को लॉक किया है बिल्कुल राइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया गुप्त राजवंश किस लिए प्रसिद्ध था? गुप्त राजवंश किसके लिए प्रसिद्ध था आपको बताना है। गुप्त राजवंश किसके लिए प्रसिद्ध था, सभी लोग बताएंगे। बिल्कुल ठीक है, जिसने भी ऑप्शन नंबर ए दिया है परम सत्य आंसर है, कह सकते हैं कला और सत्या के लिए प्रसिद्ध था। नेक्स्ट क्वेश्चन बोला गया है अजंता कला कृति किससे संबंधित थी? अजंता कलाकृतियों किससे संबंधित थी? तो ऑप्शन नंबर यहां डी गुप्त काल से संबंधित थी। किससे थी? गुप्त काल से। ऑप्शन नंबर डी की ओर चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन यहां देखो उनचासवां क्वेश्चन बता रहे हैं, यहां बोला है दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? दक्षिणी गोलार्ध में जो सबसे बड़ा या सबसे लंबा दिन जो होता है वो होता है बेटा 22 दिसंबर को, सबसे बड़ा दिन होता है। ठीक है, नेक्स्ट यहां बोला गया है पृथ्वी सूर्य के चारों ओर परिक्रमण करता है लगभग कितने दिनों में, कितने दिनों में करती है? तो 365 दिन में। ठीक है, ठीक है, तो आप लगा सकते हैं 365.25 दिनों में करती है। जिसने भी ऑप्शन नंबर दिया है बी बिल्कुल राइट होगा, याद रखना 25 आएगा, 25। तो 50 क्वेश्चन ये रहे, बाकी 50 क्वेश्चन को हम पार्ट टू में मेंशन करेंगे क्लास में। ठीक है, पार्ट टू में। तो पार्ट वन में हमने 50 क्वेश्चन देखे, आप इन क्वेश्चनों का आंसर भी आप समझ चुके होंगे, मैंने आपको क्लियर किया। यहां से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपके एग्जाम में। मैं आपसे ये कहना चाहूंगा कि आप हमारी पीडीएफ को भी डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, नोट्स का All Notes Download Link, वहां टच करना, हमारी पूरी साइट खुलेगी, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है, तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। Thank you for watching this video, bye bye.